मराठा आरक्षण की मांग को लेकर Maharashtra में एक बार फिर से बवाल होना शुरू हो गया है। Manoj Jarange पाटिल के नेतृत्व में मराठे मुंबई की ओर निकल पड़े हैं, लेकिन अब तक शिंदे सरकार आरक्षण को लेकर कोई बड़ा फैसला नहीं ले पाई है। दूसरी ओर जरांगे के साथ चल रहा काफिला लगातार बड़ा होता जा रहा है। क्या है पूरी खबर, देखते हैं इस रिपोर्ट में।
मराठा आंदोलन के नेता Manoj Jarange पाटिल मराठाओं के आरक्षण के लिए जालना से मुंबई तक विरोध मार्च निकाल रहे हैं। 20 जनवरी से शुरू हुआ ये मार्च 24 जनवरी को पुणे पहुंच गया है। इसके बाद मार्च ने लोनावला की ओर बढ़ना शुरू कर दिया। ये मार्च 26 जनवरी को मुंबई पहुंचेगा। पुणे में आंदोलनकारियों को संबोधित करते हुए Manoj Jarange ने कहा कि मैं अपनी जान देने के लिए तैयार हूं। अगर ये लोग मेरी जान लेने की कोशिश करेंगे तो पूरे Maharashtra का एक भी रोड खाली नहीं रहेगा। मैं बिना आरक्षण के वापस नहीं जाऊंगा। हम मुंबई में अपनी ताकत दिखाएंगे। यहाँ दो से ढाई करोड़ लोग जुटेंगे। जारंगे के मुताबिक अगर शिंदे सरकार आंदोलन को नजरअंदाज करती है तो मुंबई में वे आजाद पार्क में भूख हड़ताल करेंगे। जारंगे की मांग राज्य के मराठाओं को कुनबी समाज में शामिल करने की है। इससे पूरी कम्युनिटी ओबीसी की श्रेणी में आ जाएगी और आरक्षण का लाभ ले सकेगी। आपको बता दें कि Maharashtra में मराठाओं की आबादी 30 से 33 फीसदी है। Maharashtra की 48 लोकसभा सीटों में से 20 में से 22 सीटें और विधानसभा की 288 सीटों में से 80 से 85 सीटों पर मराठा वोट महत्वपूर्ण माना जाता है। Maharashtra के गठन के बाद से अब तक यानी साल 2024 तक 20 से 12 मुख्यमंत्री मराठा समुदाय के ही हैं और मौजूदा सीएम Eknath Shinde भी मराठा समुदाय से हैं। दूसरी तरफ राज्य में ओबीसी समुदाय भी 40 फीसदी है। अब देखना होगा कि सरकार चुनाव को देखते हुए क्या फैसला लेती है। db live ki report.